Good morning students previous topic में हमने Geometric mean निकाला था इंडिविजुअल सीरीज का। उसका फॉर्मूला क्या था? Summation log x by n था डायरेक्टली और उसके बाद एंटी लॉग लेना उसका, ठीक है? अब यहाँ पे आ गया discrete series discrete series तुम्हें पता ही है, उसके साथ एक्स और उनकी फ्रीक्वेंसी भी गिवन होती है। तो क्या होता था जब जैसे ज्योमेट उसमें करते थे हम अर्थमेटिक मीन में क्या फॉर्मूला होता था? X bar is to summation f x upon में समेशन एफ़ वही फॉर्मूला यहाँ पे है, बस अब की बार यहाँ पे एक्स की जगह लॉग एक्स आ जाएगा। ठीक है? जैसे वहाँ पे था सेम वही टर्म हमने किया, वहाँ पे समेशन सिंपल वाले में हमने डिस्कशन किया था। देखो, जब हम सिंपल एक्स के लिए इंडिविजुअल सीरीज़ का फॉर्मूला किया था समेशन एक्स अपॉन में एन यही था ना? बस वही Geometric mean में फॉर्मूला चेंज हो गया हमारा समेशन लॉग एक्स अपॉन में एन और उसमें लेना था साथ के साथ एंटी लॉग ठीक है? तो अभी सिमिलरली इंडिविजुअल सीरीज़ में हमने Geometric mean का टॉपिक तो ये कर लिया। ऐसे ही अर्थमेटिक मीन हम discrete series में क्या करते हैं? समेशन एफ़ एक्स अपॉन में समेशन एफ़ वही यहाँ पे करना है। Geometric mean के लिए क्या करेंगे हम? Summation f log x upon में समेशन एफ़ और साथ में आगे आ जाएगा एंटी लॉग ठीक है? तो फॉर्मूला तो वही है। तो पहले टेबल देख लो। टेबल थोड़े आसान तरीके से तुम्हें टेबल दे दे रखी है। तो हम इसको सिंपलर वे में कैसे करेंगे? हम टेबल को ऐसे लिख लेंगे। एक्स ऐसे एफ़ ऐसे। ठीक है, लिखा। एक्स और एफ़ फिर हमें चाहिए फॉर्मूले के अकॉर्डिंग देखो लॉग एक्स चाहिए तो सभी टर्म्स का लॉग एक्स निकालेंगे लॉग ऑफ़ सिक्स अभी बताया था मैंने, एक ही डिजिट है तो वन माइनस कर दोगे तो पॉइंट लिखा जाएगा पॉइंट और फिर सिक्सटी पे चेक कर लो पॉइंट सेवन सेवन टू आ जाएगा। सेवन है, देखो मैंने बताया था कैसे निकालना, पहले सिक्सटी पे चेक कर लो, सीधा वैल्यू आएगी पॉइंट लिख लोगे सेवन सेवन एट टू फिर जितनी डिजिट्स के आगे पॉइंट लगाना है पॉइंट तो लगाना ही है तुम्हें, उसके बाद देखो कितनी डिजिट्स है एक अकेली है, वन में से वन माइनस करोगे, ज़ीरो आएगा तो ज़ीरो लगाओगे। ऐसे ऐसे यहाँ पे दो डिजिट्स है तो दो दो काउंट करोगे, टू माइनस वन तो वन लगाओगे, वन पॉइंट और इलेवन पे चेक कर लो, सीधा वहाँ पे टेबल में मिल जाएगा four one four. Log x निकाला, फिर हमें फॉर्मूले के अकॉर्डिंग उसको एफ़ के साथ मल्टीप्लाई करना है तो हर लॉग एक्स की टर्म को एफ़ से मल्टीप्लाई करोगे, then हमें समेशन बोला है, इन सभी का समेशन करोगे, समेशन किया एफ़ लॉग एक्स हो गया, उसके बाद इनको डिवाइड करना है एन एन क्या है यहाँ पे? समेशन एफ़ ही होता है तो थोड़ा ध्यान रखना समेशन एफ़ क्या होता है? इन सभी का एडिशन वो क्या हंड्रेड आ गया। जो इसको सॉल्व करके आंसर आया, उसका क्या लेना है? एंटी लॉग एक बार एंटी लॉग दोबारा बता देती हूँ, जैसे बोला है point nine four five six six two है तुम्हारा point nine four five six six two तो पहले नाइनटी फोर के फाइव पे जाएँगे एंटी लॉग में। देखो मैं टेबल दिखाती हूँ तुम्हें। Ninety four point ninety four ये रहा। उसके बाद बोला इसने 94 के फाइव पे 94 के फाइव पे जाएँगे तो ये आ गया हमारा 8810 तो हम लिखेंगे 8810 फिर आगे क्या बोला है, हम 94 के 5 पे गए, then 6 पे जाना, तो मैं उसी, उसी लाइन में 94 के हम किस पे गए थे, 5 पे, ये आ गया था, उसी की टर्म के 6 पे जाना है। 6 के आगे लिखा हुआ है 12, यहाँ पे लिखा हुआ है 12, ये 1 2 3 4 5 6 12 लिखा हुआ है, तो उसमें हम 12 ऐड कर देंगे तो तुम्हारा क्या बन जाएगा, 8810 था ना, 8810 के अंदर 12 ऐड कर देंगे तो बन जाएगा 8822। यहाँ तक आ गया। उसके बाद तो ये तो तुम्हारा आ गया इतना टर्म। उसके बाद हमें देखना है एंटी लॉग। एंटी लॉग में क्या बोला है, पॉइंट से पहले एक भी डिजिट हमारा, मतलब इसमें क्या है, पॉइंट से पहले जीरो आया तो इसका मतलब एक पॉइंट आगे खाली रहा होगा। अभी जैसे मैंने बताया 6 है, 6 में से 1 माइनस करोगे तो जीरो आ गया, तो जीरो पॉइंट बना, तो इसका मतलब लॉगरिथम इसका जीरो कब बना, जब जीरो कब है यहाँ पे, जब एक डिजिट खाली अकेली बिना विदाउट डेसिमल होगी, तो यहाँ पे हमारा 8822 आ रहा था, उसके बाद 8.822 आएगा क्योंकि पॉइंट से पहले कोई डिजिट है ही नहीं, पॉइंट से पहले कोई डिजिट नहीं है तो मतलब 1 प्लस करना है, तो 1 प्लस का मतलब 1 टर्म के बाद तुम्हें डेसिमल लगाना है, 8.822। सपोज करो यहाँ पे 1.9 होता, मैं कह रही हूँ तुम्हारा one point nine four, one point नहीं, अम, नाइन पॉइंट फोर ये होता 1.94562। तो तुम्हें क्या करना है एंटी लॉग के लिए, 1 पॉइंट को नहीं देखोगे, पॉइंट नाइन्टी फोर सिक्स फाइव पे जाओगे, वहाँ से आएगा 8812 आएगा तो टू टू आ जाएगा तुम्हारा सीधा। इससे पॉइंट से पहले इनका कोई मतलब नहीं है, अभी जब हम टेबल देखेंगे पॉइंट से देखेंगे सीधा point nine four five six two, ये आ गया 8822। अब 1 कब आता है, जब आगे दो डिजिट्स हों, दो को माइनस करके 1 करता है ना, तो दो डिजिट्स के बाद तुम्हें डेसिमल लगाना है, 88.22 आ जाएगा। ये होता है तुम्हारा एंटी लॉग। ये थी तुम्हारी discrete series. नेक्स्ट हम करेंगे कॉन्टिन्यूस सीरीज, वो हम कल करेंगे। पहले मैं तुम्हें दो, दो वीडियो सेंड किए, दोनों को चेक कर लेना।